आज की वीडियो में हम बनाना सीखेंगे aate ke golgappe, जिसको बनाना बहुत ही ज़्यादा आसान है और बिल्कुल मार्केट जैसे गोलगप्पे घर पर ही आप बना करके तैयार कर सकते हैं। अगर आप इस तरह से बनाएंगे गोलगप्पे तो आपके गोलगप्पे फूले फूले भी बनेंगे और क्रिस्पी भी बनेंगे। तो चलिए मैं आपको इसकी आवाज़ सुना देती हूँ कितने क्रिस्पी हमारे गोलगप्पे बने हैं।
Hey everyone, welcome to Savi's kitchen. अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को subscribe करें, वीडियो अच्छी लगे तो शेयर ज़रूर करें। तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो।
सबसे पहले हमें यहाँ पर आटा लेना है। तो मैं यहाँ पर एक कटोरी आटा ले रही हूँ और इसी कटोरी से नाप करके हमें एक कटोरी सूजी लेनी है। तो आपको इस बात का यहाँ पर ध्यान रखना है, जितना आप आटा लोगे उतनी ही आपको यहाँ पर सूजी लेनी है। सूजी यहाँ पर ज़्यादा मोटी नहीं लेनी है। एक चम्मच हम यहाँ पर नमक डालेंगे। आप चाहे तो यहाँ पर नमक को स्किप भी कर सकते हो। तो ज़्यादा नहीं डालना नमक, हमें थोड़ा ही डालना है। डाल करके अच्छे से मिक्स कर देना है। अब हमें यहाँ पर थोड़ा थोड़ा पानी डाल करके इसका एक टाइट सा डो तैयार कर लेना है। ज़्यादा पतला नहीं करना हमें, जैसा हम पूरियों के लिए आटा गूँथते हैं उसी तरह का हमें यहाँ पर आटा गूँथ करके तैयार कर लेना है। तो ये देखिए इस तरह से हमें थोड़ा थोड़ा पानी डाल करके इसका एक डो तैयार कर लेना है। तो देखिए इस तरह से हमने आटे को तैयार कर लिया है। अगर आपका आटा यहाँ पर ज़रा भी पतला हुआ तो आपके गोलगप्पे अच्छे नहीं बनेंगे। तो आपको यहाँ पर इस बात का ध्यान रखना है कि आटा हमारा टाइट ही होना चाहिए। तो अब हमें यहाँ पर एक गीला कपड़ा लेना है और आटे को थर्टी मिनट के लिए इस तरह से ढक करके रख देना है। तो चलिए इसको रख देते हैं थर्टी मिनट के लिए। तो देखिए थर्टी मिनट हो चुके हैं और हमारा आटा बिल्कुल अच्छे से तैयार हो चुका है। इसको दो से तीन मिनट के लिए फिर से हमें इस तरह से अच्छे से मैश कर लेना है। तो देखिए यहाँ पर आटा हमारा बिल्कुल अच्छे से तैयार हो चुका है। अब हमें यहाँ पर इसकी लोइयाँ तोड़नी है। थोड़ा सा हमें आटा लेना है और इस तरह से रोल रोल करके इसकी छोटी छोटी लोइयाँ तोड़नी है। ज़्यादा मोटी भी नहीं तोड़नी है। हमें चुटकी की मदद से इस तरह से सभी लोइयों को तोड़ करके तैयार कर लेंगे। तो देखिए मैंने यहाँ पर सभी लोइयों को तोड़ करके तैयार कर लिया है। एक से दो चम्मच हमें यहाँ पर ऑयल डाल देना है। जो भी आप रिफाइंड ऑयल यूज़ कर रहे हैं उसको डाल देंगे और इस तरह से हमें हथेली की मदद से इसको प्रेस करना है लोइयों को, ताकि इसके अंदर कोई क्रैक्स ना आए। तो इस तरह से सभी लोइयों को हमें तैयार कर लेना है। आप देख सकते हो ना ज़्यादा हमारी लोइयाँ मोटी है और ना ज़्यादा पतली है। तो इस तरह से हमें सभी लोइयों को बराबर बना करके तैयार कर लेना है। अब हमें यहाँ पर लेना है चकला और इस तरह से हमें इसको बेल लेना है। हमें ज़्यादा पतला भी नहीं बेलना है और ज़्यादा मोटा भी नहीं। जो हमारी लोइयाँ हैं वो चारों तरफ से एक जैसी होनी चाहिए, ना ज़्यादा मोटी ना ज़्यादा पतली।
तो इससे हमारे जो गोलगप्पे हैं बहुत ही ज़्यादा अच्छे बनेंगे। अगर आपको गोलगप्पे एक साथ इकट्ठे तलने हैं तो उसके लिए आपको यहाँ पर एक गीला कपड़ा ले लेना है और सभी लोइयों को इस तरह से बेल बेल कर उस गीले कपड़े के ऊपर रख देना है और ऊपर से भी एक गीला कपड़ा ढक करके रख देना है। अगर आप साथ साथ ही बना रहे हैं तो आपको इस तरह से रखने की ज़रूरत नहीं है। जो बाकी का बचा हुआ आटा है उसको भी आप गीले कपड़े से ढक करके रख दें। तो इसी तरह से हमें बाकी के सभी गोलगप्पों को भी इस तरह से बेल करके तैयार कर लेना है। साइज़ आप यहाँ पर अपनी पसंद से रख सकते हो जितना कि आपको अच्छा लगे। तो देखिए मैंने यहाँ पर मीडियम साइज़ ही रखा है। अब यहाँ पर एक कढ़ाई लेंगे और उसमें ऑयल को अच्छे से गर्म कर लेना है और इस तरह से हमें एक एक करके गोलगप्पे को डालते जाना है और सारे गोलगप्पे जो हमारे फूलते जाएंगे। गैस की फ्लेम को आपको शुरू में यहाँ पर हाई रखना है और जैसे ही गोलगप्पा हमारा फूल जाएगा तभी हमें गैस की फ्लेम को यहाँ पर बिल्कुल मीडियम कर देना है। इससे हमारे गोलगप्पे बहुत ही क्रिस्पी बनेंगे। तो इसी तरह से हमें बाकी के सभी गोलगप्पों को बना करके तैयार कर लेना है। आप देख सकते हो कितने अच्छे हमारे गोलगप्पे बन करके तैयार हुए हैं।
बाकी के सभी को भी इसी तरह से तैयार कर लेते हैं।
तो आप देख सकते हैं गोलगप्पे बनाना कितना ज़्यादा आसान है। आप जब भी आपका मन करे फटाफट से आप इसी तरह से बना करके खा सकते हैं। तो देखिए मैंने यहाँ पर सभी गोलगप्पों को बना करके तैयार कर लिया है। आप देख सकते हैं कितने बढ़िया हमारे aate ke golgappe बन करके तैयार हुए हैं। सारे गोलगप्पे हमारे फूले फूले बने हैं। अगर आप इस तरह से बनाएंगे aate ke golgappe तो आपके गोलगप्पे भी बहुत ही ज़्यादा फूले फूले बनेंगे और क्रिस्पी बनेंगे। तो चलिए मैं एक गोलगप्पा आपको तोड़ करके दिखा देती हूँ। तो देखा आपने कितने क्रिस्पी हमारे aate ke golgappe बन करके तैयार हुए हैं। तो आप इस रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई करना। वीडियो अच्छी लगे तो अपने सभी दोस्तों में शेयर ज़रूर करना। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।